नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत शबुश भागते दोसों कैशी है आप अपू Immiद करते हैं कि बगवान भोलिनात के श्वरभाद शी आप शबी बहुत अच्छे होंगे दोसों हम आप शबी के लिए बहुत बड़ी खुशकवरी लेकर आये हैं हम आप शुबी को बता दे कि जिसके लिए आपकी आँखें तरिश गई थी कि यहाँ चीज हमें कब मिलेगा दोस्वों वहाँ चीज अब आपको मिलने वाले हैं ये दोसों बगवान भुलीनाद का अश्यरवाद इशा है कि आपके जुनकाल में आने वाले दो-दोके अंदर पूरा जिवन आपका बदनने वाले हैं ये दोसों हम आप शुबी को बता दे हैं कि जब भी इशुबी अपने वकत के जुनकाल में चमतकार करते हैं तो दोस्तों उनके जुनकार की शारी बातों को देखते हैं कि वह वेक्ति कौन से कार किये हैं कौन से कार या उनके लिए शही था और कौन से कार उनके लिए गलत था और दोस्तों पिछले कई शमयों से आप पने जुनकार में लगतार महनत पर महनत यकीन पर कि भगवान हर कार्यों को श्रमे पर ही देते हैं भले ही आपको लगता होगा कि यह चीज जिसके लिए मेहनत कर रहे हमें नहीं मिलेगा लेकिन दोस्तों आने वाली दो दुनों के अंदर भगवान आपके शबर का आपके इंतिहां का फल देने वाल है तो दोस्तों इसे में आप वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और शुरू से लेकर अंति तक देखे गया कि दोस्तों आज का यह वीडियो पूरी तरह गरह गोचर पर नेर्मी थे अगर आप इन्हें शुरू से लेकर अंति तक देख लेंगे तो दोस्तों इनमें आप शबी महत Сп二क्रों आ यह जान पाएंगी कि आखिर के अंदर आपको कॉन-कॉनषी बड़ी खुश्कबरी मिल ने वाली है यहाड यहाड शाइशक आइशक्वां के अंदर आपको कॉनसे विश्यश्क बातों का जणाने वाले हैं जो कि दोशा इन दोध्व के लिए बहुत ज़ाए ज़्यादوس ज़रुआ है दोस्तों ज़रु देखेसरों दूप लेकर अंधर अश्रत अरहा स्ट देखिए गुच्छे व्हास वस्तिक स कडरस्वा बैसे कर च भटाइशुर को देखेसर घर एंदि दोसों वीडियो को लाइक जो रुख करते हैं दोसों आप शुभी को बता दे इस धर्थी पर कोई इंसान नहीं है जो कि यहाँ चीज नँचाहता हो कि उनके जुनकाल में पेशा नाए कि उनके जुनकाल में खुशा नाए और उनके घर प्रवार में शुक शांती ना आए जे दोसों बेशोक शिवाते हर इंशान यहाँ चाहता है कि उनके जिवनकाल में उतना धन हो ताकि वो अपने जिवनकाल में जो भी चीजे हैं उन्हें खरी शकी जो भी उनकी जुनकाल की प्रियाप्त मात्रा में धन है उन्हें वह अरजीज करशखे हर कोई चाहता कि उनका किश्मत का धन्हान प्रियाप्त हो जाए लग्ए दूसरों हर इंशान श्रथी कारी को नहीं कर पाते हैं कुछ लोग रास्तों से बठक जाते है कुछ लोग किसी के बहकाव्य में आ जाते हैं गलत लोग के शलह ले लेते हैं जिनसे उनको परिश्यानियों का श्यामना करना होता है और शहीज समय में उनका शभी कारी नहीं बन पाता है तो दोसों यह शिए में आप कौन शीot करते हैं आप कौन शिवातों का ध्यान नहीं रखते हैं जे दोसों हम आप शिव को बिदा दे कि आपके जुनकी शब्से बड़ी कमजोरी है कि तुरंद ही किसी के उपर विश्वास कर लेना जे दोसों जुज लोगों पर आपको विश्वास नहीं परी करना होता है आप इस लोगों पर तुरंद ही यकिन कर लेते हैं जे दोसों तो आपने जुनकाल में आज भी आप इस गरती को छोड़ दें कि बिना जाने बोजे जिन विफिए किसी को अपर तुरंद विश्वास ना करें कि इस खुटोराण दोसों आपकी जुबंकाल की दुसरी गलती हो जाती है जो कि आपके मनमें कहीं न कहीं जरूव एस्या लाल geçे जाता है, आपको लगने लगता है। इस चीज से हमें उस चीज़ पर ज्यादा पैशी मिलेंगे, हम वहाँ पर ज्यादा पैशा प्रूचा कमा शक्तते हैं। वह महाँ मैं पूल भूद गलती हैं। कि दोस्टों बगवान आपको जो दे रहा है, वो आपके लिए कम नहीं है, भलेश आपको अभी कम लग रहा हो, तो आने वाले शुमे में वो आपके लिए शब से बड़ा मिसाल साविद होगा, ज़्यें दोस्टों, दोस्तों इन बातों का भी आप ध्यान रखें इश्क परान दोस्तों तिसरा जो बात आती है जो आप हर रोज कर देते हैं आप चाहते हैं कि आप इस कारे को नहीं करें लेगे दोस्तों फिर भी आप कर देते हैं दोस्तों आप कारे हैं गुश्या करना जे दोस्तों आप शु सब्सक्राइब करने से आपके जूनकाल कभी आगे नहीं पड़ेगा इन पर भी आपको ध्यान देना होगा कि दोस्तों जब भी जल गंदा हो जाता है तो उसे हिलाते नहीं हैं बलकि उन्हें शांत छोड़ देते हैं गंदगी अपने आप नीचे बैठ जाती है इसी परकार जीवन में भी प्रेशनी आने पर बेचेन होने के बजाए शांत रहकर पिजार करें दोसों आपको हल जरूर मिलेगा जिदोसों क्या दोसों सही बता रहे हैं यह बात सच है तो दोस्तों कमेंट करके हमें जरूर बताईएगा तो आई दोसों से गुपरान बात करते हैं कि आने वाले दो दूनों के अंतर आपको कौन-कौन शी बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है आपका लवलाइब स्वास केरियर और धन के सिदे में कौन-कौन-शी बड़े शुदार होने वाले हैं शाद्य दोसों कौन-शी शादुनी आपको रखनी चाहिए इन बातों के बा देना और खोसिज करके अधिकतर काम श्वेंगी निप्टाना आपको अपने कारियों में शफल करेगा कोई रुका हुआ पेशा टुकुडों में मिलेगा प्रंतु इससे आपकी आर्थे की सथी कुछ बहतर ही हो जाएंगी इसको प्रान दोसने यह में आपकी सावधानी को आवश्यक्ता होंगी दोसनों आपको बता दें अगर आप कभी किसी विशे को गहराई से जानने की आपकी एक चावी आपको अपने विशे सलक्षों से भटका सकती है तो दोसनों यह में आपको इन सब चीज़ों को लेकर शाहतर रहना चाहिए इसको प्रान दोसनों यह मे आपके लिए जो समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि पेसे से समधित बातों पर यह में आपका दिक ध्यान बना रहेगा पेसे से समधित तकलिफें को दूर करने के लिए आपकी कोसिस में जारे रहेंगी और इनकी वज़शे किसी पड़िश मस्या का श्माधान भी यह म में आपको प्राप्त हो सकता है दोस्तों याश में आप पर बने हुए कर्जिय को दूर करने की आपी कोशिज जल्दी शक्ता ह्पलता में बदलने वाली है इसको प्राहत दोस्तों यह मैं आपके लिए ऋचित समय का निर्मान भी कर रहा है आप अपने सूजबुज तता बुद्धी मता दोरा हर कारी में शफलता प्राप्त करेंगे योजनाबत तरीके से कारियों को शफल आप कर पाएंगे दोस्तों किसी वरिश व्यक्ति की मदद भी यश में आपके लिए बहुत दी ओर तम शाप्त होगा इसको प्राप दोस्तों यहिश में ध्यान रखें कि बच्चे का अपनी पढ़ाई श्यर ध्यान भटक रहा है मरण जब की शाथ साथ उनकी पढ़ाई पर भी एक गरता रखना ज़री होगा दोस्तों येश्य में अपने गुशे पर काबू रखे तथा गैर रोकानने कारियों में ना हो लजे यह आपके लिए बैतर होंगे और इसकी प्राण दोस्तों येश्य में आपके लीज़ बंहोंगे के लिए आपको प्रिवार का खाश व्यक्ति या भाई का बहन का पूरा शयोग मिलेगा इसको प्राम दोस्ते यह शमय आपके लिए दोस्तों आपको बता दें कि आपके मेहनत और आत्मिश्वास की वजह से सभलता आपके नईदिक आएंगी हर बात को गहराई से समझना आप आपका विसेश गुल रहेगा आएके उचित मार्ग भी यह में प्रास्त होंगे कोई पैत्रिक शम्बंति समंदी लाब होने की योग बन रहे हैं इसको प्राम दोस्ते यह शमय आपके लिए दोस्तों आपको बता दें कि यह बदलते परिवेश के वजह से आप जो भी प्ल दोसे देने वाले इसको प्राहन दोस्तों यह शमय धिकतर शमय घर्ष बाहर गतिल्यों में भी बित सकता है प्रन्तों इसका कोई उचित परिणाम भी आपको हाशिले होगा इसली दोस्तों कोई बी नकातल बात आपको वहज़ित कर सकती है इस बात पर द्यां दें जिसका आपके श्वास पर भी पढ़ेगा तो दोस्तों इनको लेकर यह में आपको सचेत रहना चाहिए इसको प्रांदों से यह में आपके लिए सुनूंगे दोस्तों आपको बदा दे कि सहत की तरफ ध्यान देने की आपको आवशकता होंगी काम की बातें के वज़ाशे आपकी भा कोशे खुल कर मदद मंगने की आवशकता होंगी इसको प्रांदों से यह में आपके केरियर के लिए जो समय होंगे आपको बता दे कारेस्तर पर किसी प्रकार का महतपुन निल्य आपको नहीं लेना चाहिए तथा वर्थमान के कारियों पर ही आपको ध्यान को केंदरित जाल पाएंगे इसको प्रांदों से यह में अगर आपकी लव लाइप को लेकर बात करें अर्थात आपके पारिविल जोन की तो दोस्तों आपको बता दे कि गुष्य और उत्तेजना पर आपको काबू रखना चाहिए ब्लड प्रेशर आदे के शमस्या बढ़ सकती है तो दोस्तों यह में आपको शावधन रहने की आवश्यक्ता होंगी तो आई दोस्तों अंद में बात करते हैं एक एश्य उपाय की बारे में जिने गर आप इन दो दूनों के अंदर कर देंगे तो दोस्तों खुष्यों की जमाजन बारिस तो होगी शाती घर में धन की कभी कमिने होगी तो दोस्तों धिहान से सुनियेगा दोस्तों आपको अपने कारेश्टर पर जाते और लोड़ते शमी त्वार की जो जमिन को दाने हाच से चूपर अपने माथे फर अवश्य लगाए और अपने इस्ट देव का ध्यान करें इसे दोस्तों भागे मजबद होगा और इस्ट चंदक जाएगी तो दोस्तों इन्हों बाइल को करें फिर मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए आपका शुमें शुब रहें धन्यवाद